हेलो माई फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल एनस बिल्डर प्रॉपर्टी एडवाईजर एंड कंसर्टेंड दोस्तों आज मैं आपके साथ एक सवसात मले डवल स्टोरी फोर बैट्रूम सेट मकान की वीडियो शेयर करने जा रहा हूं जो की जाल अंदर में वेरकम मकान का काफी खुबसूरत है इस मकान का जो फ्रंट है वो 25 फीट है और जो इसकी लंबाई है वो 60 फीट है काफी अच्छा टाइल वर्क हो रखा है पूरी मकान में डाउन स्रींग हो रखी है फ्रंट में आप देख सकते हैं फ्रंट के वाल में भी टाइल वर्क हो रखा है प्रंट बॉंडरी बॉल से तीन फिट ग्रेन वैल्ट चोड़ रहा है रहा है रहा है रहा है पूरे पूर्च में ग्रेनाइट कवर खोड़ रहा है जट ब्ला ग्रेनाइट लगी हुई है प्रंट बॉंडरी बॉल से यह साथ फिट स्पेस छोड़ रहा है यह बाहर में टैप्स लगी हुए है वाशिंग के लिए यह फ्रंट विंडू ब्राइंग रॉम का शतों पे आप देख सकते हैं कल सीन लाइटे लगी हुए है विट डाउन सेलिंग यह मेन एमसीबी बॉक्स जहां जहां एलेक्रिसिटी पॉइंट की रिकॉर्मेंट है सारे पॉइंट्स दी हुई है स्विच बोर्ड यह किचन की विंडू इसके साथ में रस्टिक पेंट हो रखा है स्टेर्स चुह बाहर जगई है फर्स्ट फ्रोर की वो स्टेर्स पर स्टील का रेलिंग हो रखा है पूरे स्टेर्स पर ग्रेनाइट कवर खोर रखा है डबल मोल्डिंग ग्रेनाइट हुई हुए मेन इंटर्स मकान का जाली दोर लगा है गेट हैंडल विद दोर क्लोजर मकान में इंटर करते के साथ लॉबी लॉबी में एक वैनेटी के ऑप्शन दी हुई है साथ में डाउन सेलिंग विद लेडी लाइट लॉबी के साथ एड जॉइन है यह ड्राइं रॉम यह ड्राइं रॉम की विंडो अंदर से आप देख सकते हैं इसमें लेडी पैनल लगा हुआ है साथ में वाल में वाल देफर लगे हैं बैक साइड में चतों में जैसे कि मैंने आपको पहले इस विडियो में बगाया है पूरे मकान में डाउन सेलिंग हो रखी है सवा साथ मरले का फोर्ड बैड उन सेट मकान काफी खुपसूरत है राइड साइड में ये किचन है किचन के सर्थ में आप दे सकते हैं काफी अची जैड ब्लैक नेनो टाइल लगी हुई है बॉर्ड रोप्स का कलर कंबिनीशन काफी अच्छा है साथ में चिमनी के लिए एक्जोस्ट स्पेस छोड़ा हुआ है गीजर का पॉइंट दिया हुआ है साथ में टैप्स साइलेंट वाश विश्टिन जीडी बीटी लगी हुई है कटलरी सेट इस्टॉल है क्रीम और वाइट कुलर का कंबिनीशन है कर्बोर का राइट साइड में एक बैट्रून है मास्टर बैट्रूम इस बैट्रूम में लेडी पैनल इंस्टॉल्ड है जाटो के डांसिलिंग का वर्क साथ में ड्रेसिंग अरिया अलमेरा बना हुआ है अद्धर वाश्टॉम् काफी प्यार खुबसट थाष्ट का वर्क विछ बास्टिंग दो मेल चानी ती ताइड बिन वाश्टॉम् में ड्रेसिज़ इवाश्टॉम् जावर नाँटॉम् ते प्रेसिए प्रेसिंग मेंब्रेन डोर लगे हुए हैं पूरी मेंगान में राकी अच्छा कलर कॉमिनेशन है डोर का ग्राउंड स्वोर में यह कॉमन बॉशन है जो की बैट्डून से भी अटैच है इस पे भी बात पर टीम आप देख सकते हैं वीडियो में सेंट्स वाउश विशें विद मिरर शावर गीजर का पॉइंट डिवाइडर गर कोल्ड होट मिक्स्चर ग्राउंड फोल्ट में दो बैडल में इसमें भी एलेडी पैनल लगा हुआ है साथ में एक स्टोर का option इसको आप पूजा रूम में भी convert कर सकते हैं बच्चों के लिए study रूम में भी convert कर सकते हैं बैक साइड में यह OTS है open to sky space वाशिंग अरिया यहां पर आप वाशिंग मिशिन रिस्टॉल कर सकते हैं टैप्स दिया हुए है साथ में पाउडर शॉकेट दिया हुआ है गीजर का point उपर में फाइवर शिट लगी हुई है हैवी जांगले के साथ यह मैं आपको ground floor का वीडियो दिखा रहा हूं दो bedroom set first floor में है जैसा कि वीडियो मैंने आपको पहले बता है स्टेस बाहर से ऊपर की उर्ज गही है स्टेस पर ग्रेनाइट का वर्क हो रखा है डबल चार्जड मोल्डिंग है फस्ट प्रोल में यह balcony का भी हो है काफी अच्छी स्पेस है बैठने के लिए balcony पे भी down ceiling का वर्क विद concealed light जाली का दूर विद है इंटल करते के साथ स्ट फ्लोर की यह lobby है राइट साड में का किचन का option मिल जाएगा यहाँ आप किचन बना सकते हैं फर्स प्लोर में यह तीसरा बैठन है पूरे मकान में डबल चारज्ड विट्रिफाइड टाई लगे हुए है उपर पर यह common wash है पूरे मकान में यह तीन wash है इस पर भी खाभी खुब्सुर्ट चारण टाइट का वर्क है टैर्च शावर गिजर का पॉइंट वाश्वेशन वाश्वेशन विट मीर सीट प्रॉपर वेंडिलेशन के साथ इस्टॉल की गई है यह फूर्थ पैड्रूम है फर्स्ट प्रोर पे इस पैड्रूम में भी डाउंसलिंग कमर खो रखा है विद एलेटी लाइट्स उपर में अपन टैर्स पे जाने के लिए डबल डोर है जाली के डोर भी लगे हुए है साथ में बैक साइड टैर्स पे डोवाई दोर का टाइल लगा हुआ है जिससे आप फ्रोर को इजी क्लीन कर सकते हैं सेकंड फ्रोर पे जाने के लिए आपको स्टेर्स दी गई है स्टेर्स पे भी आप देख सकते हैं कि रेनाइट का वर्क है साथ में यह ओपन टैर्स है यहां पर वाटर टैंक स्टॉल है आसपास का व्यू देख सकते हैं कॉलोनी की काफी अच्छी रेजजेंशल कॉलोनी है जो भी सजनमित्र इस मकान को खरीना चाहते हैं वो मझे कॉंट्रेक्ट कर सकते हैं मेरा कॉंट्रेक्ट नमर है 8146666667 और भी जाधा जानकारी के लिए आप रॉपर्टी के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं सारी डिटियल्स दी गई है ऐसे ही वीडियोज के लिए आप जल से जल मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने और बेला है करने के बेटन को पुश्च कर लें कि जब भी कोई नोटिफिक्शन में वीडियोज अपलोड करूं तो उसके नोटिफिक्शन आपको मिल सके यह आपको मैं बाहर से फिर से मकाम के व्यू दिखा रहा हूं आसपास की लोकालिटी एनस बिल्डर चैनल को अपना प्यार देने के लिए धनवाद दोस्तों नमस्कार